हेलो गाइस वर्कम बैक टो मैं चैनल अगेन इट्स अभी बॉंजाय हैर आज हम रिव्यू करने वाले हैं मलबरी के उपर जिसे हम इंडिया में सेतुर का पेड़ भी कहते हैं सेतुर के पेड़ में रेड रेड कलर की बैरी ग्रो होती है जो पहले ग्रें रहती है फिर रेड ह में देखेंगे हम लोग कुछ गुड़ पॉइंट्स अगुछ बैट पॉइंट्स पर ध्यान देंगे उसके बाद हम लोग रिसाइट करेंगे कि वह अच्छा माटेरियल है बनाने के लिए या नहीं चलते हैं मलबरी के कुछ बैट पॉइंट्स के तरफ कई बार ऐसा होता तो वहां से वह ग्रोथ नहीं देता है बाद में वह क्या करता है कि कहीं और से ब्रांच ग्रो कर देता है जो उसको सीधा उपर लिके जाए ऐसा नहीं कि हर बार आपका मलबरी वायरिंग करें कई पर ऐसा होता है जो ब्रांच अच्छे से ग्रोथ कर रहा होता है उसको अग को ग्रोथ है कि बहुत स्लो हो जाएगा उसके रूट्स कई जल्दी फैल जाते हैं जिसके वज़से अगर उसको स्पेस ना मिले तो वह अपना ग्रोथ रोग देता है वहीं पर गाइस अगर आप मलबेरी का बनाना चाहते हैं तो मैं रेकमेंड करूंगा कि आपको एक बड़ कर्योंस अपना रहे हो तो आप उससे पत्ली कटिंग से बिलकोल ना लगाए पर अगर अगर यह अगले बैटवंट की तरफ मलबेरी का जो पेड़ है वो बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाता है एक साल के अंदर वो छोटी से सीडलिंग से 5-6 फूट तक वो ग्रो कर सकता है अगर उसको एक अच्छा स्पेश मिले तो पर वो मेच्योर जल्दी नहीं होता है आप देखेंगे कि आपका पेड़ बहुत ज़ से मिच्योर हो जाता है बड़ आप यह एकस्पेक्ट नहीं कर सकते कि आपका वो पेड़ जल्दी मिच्योर हो जाए मलबेरी का जो ट्री है वो बहुत ज़्यादा फाइबर रूट्स ग्रो करता है पर उसका प्रूनिंग आपको करते रहना पड़ेगा मलबेरी के जो ब्रांच है वो लीट कर जाएंगे और बागे साइर ब्रांच इसको उसको यूट्रिशन नहीं मिलेगा और आपका बॉंजाई का शेप इस तरगे से खराब हो सकता है चली हम देखते हैं मलबेरी के कुछ गुट पइंट के दरफ मलबेरी का जो पेड़ हो बहुत ही जल्द कवर करके आपके सामने आता है नए ब्रांच नए लीफ और नए रूट के साथ जो कि एक बॉंजाई मेकर के लिए बहुत ही अच्छी बात है कई मलबेरी ट्री के जो ब्रांच इस वह कहीं से भी ग्रो करता है कई बार क्या होता है कि उसके ट्रंक से या रूट से उसके अगर आप इसको बनाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा पेशन्स रटना पड़ेगा कम से कम चार से पांच साल तो आप इसको सोची नहीं सकते कि टोटल बॉंजाई बन जाए पर अगर आप उसको घर पेड़ लगाना चाहते हो जिससे आप फ्रूटिंग करना चाहते हो तो बहुत ये अच्छी तरिके से ग्रो हो जाएगा आप मेरा ये पेट देख सकते हो मैंने इसको पिछले साल सिर्फ एक पैंसिल के साइज का लगाया था कटिंग और मेरा कोई इंटेंशन नहीं था कि मैं इसको बड़ा करूंगा मैंने सुझ जाता है कटिंग बचा हुआ आप उसको शेड़ी एरिया में नहीं रख सकते शेड़ी एरिया में वह बहुत ज़्यादा लंबा लंबा उसका नोड्स हो जाएंगे तो आप उसको अगर रखेंगे तो फुल सनलाइट पे ही रखिए वह बहुत ही अच्छा ग्रोथ का रिजट आपको देगा और गाइस मलबेरी को फटिलाजर की ज़रूत बहुत होती है अगर आप उसमें फ्रूटिंग करना चाहते हों क्योंकि लोग मोस्ली फ्रूटिंग के लिए ही उसको बॉंजाई या तो सीडलिंग लगाते हैं तो आप उसको फटिलाज करते रहे हैं उसमें कंपोस्ट अगर आप उसका बॉंजाई बना रहे हैं तो इसको दो से तीन फूट से बड़ा बॉंजाई बनाईए तो ही आपका शेप बहुत अच्छी तरिके से आएगा और आपका बॉंजाई कंप्रीट होगा और वह दिखने में उतना ही बहतर लगेगा और जैसे मैं कहता हूं कि अगर आपको बॉंजाई ग्रो करना है तो सबसे पहले आप उसको यह तो बड़े पॉट में रखिए यह तो उसको मिटी किंदर लगा दीजिए उसको बड़ा होने दीजिए बड़े होने के बाद उसको प्रून कीजिए फिर उसको अच्छे से सारा ब्रांच ग्रो करने द और आपका जो बनाने का सपना है वो और भी डिले हो जाएगा जितना चोटा पॉट उतना ज़्यादा टाइम आपको लगेगा उसमें से बनाने के लिए और गाइस मलबरी ट्री भी बाकी पेड़ों की तरह ही है जिसको ड्रेनेज पसंद है उसको ऐसा सोल दीजिए जिसमें से पानी अच्छे से निकल जाए पानी वहाँ जमाना हो ताकि उसके रूट जो है वह संड ना जाए तो यह थे कुछ गूट पॉइंट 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 मलबरी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा और उस बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं अपना वीडियो अप्लोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप मुझे फॉलो कर सकते हो मेरे इंसाग्राम पे मैं नीचे अपना आइडी दे दूँग Thank you guys for watching